नमस्कार मैं हूँ आपके साथ इशिका जैन अगर आप टीचिंग लाइन में रूची रखते हैं इंटरस्ट रखते हैं और टीचर बनने का सपना देखते हैं तो RPSC आपके लिए सुनहेरा मौका लेकर आई है दरसल राजस्तान लोगसेवा आयोग ने माध्यमिक शिक्षा विभाग के 9,760 पदों पर सीनियर अध्यापक के लिए भरती निकाली है ये भरती अलग-अलग विश्यों पर की जाएगी तो अगर आप भी इस भरती के लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप आयोग के ओनलाइन पॉर्टल rpsc.rajistan.gov.in पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं इसमें आपको सिटीजन एप में उपलब्ध रिक्रूट्मेंट पॉर्टल का चैन कर वन टाइम रजिस्ट्रेशन यानि की OTR करना होगा candidate को परिक्षा के लिए online form भरने के बाद website पर online payment करना होगा और application ID को generate करना होगा ये भी जान लीजिए कि आप वन टाइम रजिस्टेशन करने के बाद OTR profile में स्वम का नाम, पिता का नाम, date of birth, gender, secondary, समकक्ष परिक्षा का विवरण और आधार card, pen card, water card, driving license आधी किसी भी प्रकार की details से जुड़ी, कोई भी प्रकार का शंचोदन आप इसमें नहीं कर सकते हैं तो जब भी form भरे, उसे बहत ध्यान तरीके से और बहत आराम से भरे साथी आपको ये भी पता दे कि इस भरती के लिए जो online registration है वो 11 अप्रेल से शुरू हो जाएंगे और इसकी last date 10 मई है तो आपको 10 मई से पहले ये form submit कर देने होंगे साथी आपको ये भी पता दें कि 18 से 40 साल के युवा इस भरती के लिए आवेदन कर सकते हैं एक्जाम में सभी प्रश्ण object to प्रकार के होंगे और हर एक candidate का चैन इसमें एक्जाम के बाद इसमें selection किया जाएगा तो चलिए अब बात करते हैं कि जब आप registration इस भरती के लिए करेंगे तो उसमें परिक्षा का जो शुल्क है वो क्या लगेगा अगर आप सामाने वर्ग एवं राजस्थान के क्रिमिलेर श्रेणी के अन्य पिछडा वर्ग अती पिछडा वर्ग के आवेदक हैं तो आपके लिए ये फिस 350 रुपए है वहीं राजस्थान के नोन क्रिमिलेर श्रेणी के अन्य पिछडा वर्ग अती पिछडा वर्क एवं मार्थिक रूप से कमजोर तपके के लिए ये फीस 250 रुपए रखी गई है वहीं बात करें निशक्त जन की राजस्थान की अनुसुचित जन जाती तदा जिनकी पारिवारी कायद 2,50,000 से कम है उन केंडिडेट्स के लिए ये फीस 150 रुपए रखी गई है वहीं टीस पी शेत्र के अनुसुचित जाती अनुसुचित जन जाती एवं 12 जिले की समस्त हैसिलों के लहरिया आधिम जाती के आवेदक के लिए ये जो फीस है यानि के रजिस्टेर्शन फीस मात्र 150 रुपए रखी गई है तो अगर आप भी टीशर बनने का सपना देखते हैं और टीचिंग लाइन में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आप इस भरती के लिए 11 अप्रेल से आवेदन कर सकते हैं अभी के लिए इतना ही नमशकार